चोपड़ा नीट पीजी इंपोर्मेशनी यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हरदिक स्वागत करता हूँ, मेरे प्यारी भावी डोक्टर्स आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जो MCC का सेडूल हमारे बीच में वाइरल हो रहा था वो क्या real है या फिर fake है, साथी साथ MCC के category change के बारे में जो notice दिया है MCC ने उसके बारे में भी बात करेंगे, साथी साथ आपको मैं ये भी बताऊंगा कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपको आपकी रेंक पर कौन सी ब्रांच में कहां पर कोलेज मिल सकता है तो इन विशह पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम MCC के सेडूल की बात कर लेते हैं तो हमारे बीच में एक वाइरल हो रहा है सेडूल उसके बारे में काफी सारे कंडिडेट्स को ये डाउट है कि ये रियल है या फिर फैक है तो ये जो MCC का नोटिस आया है इंडियन से NRI कैटेगरी चेंज का इससे ये जायर होता है कि ये नोटिस है वो रियल ही है और MCC की काउंसलिंग 20 सिप्टेंबर 24 से स्टार्ट होने की पोसिबिलिटी है अब मैं आपको बताऊं कि ये रियल क्यों लग रहा है क्योंकि हर बार ऐसा होता है काउंसलिंग से पहले जो ये कैटेगरी चेंज होती है इंडियन से NRI जो कंडिडेट NRI कैटेगरी में एडमिसन लेना चाते हैं NRI seat पर एडमिसन लेना चाते हैं डिम्ड के अंडर तो वो अपना केटेगरी चेंज करवाते हैं और ये जो केटेगरी चेंज का जो नोटिस है वो 4 या 5 दिन पहले counseling start होने से पहले आता है तो इससे ये जाईर हो रहा है कि ये जो notice है वो real है और MCC की counseling है वो 20 September 24 से start होने की possibility है एक बार हम ये notice देख लेते हैं notice में ये साफ कहा गया है कि अगर किसी candidate को Indian से NRI category change करना है तो वो change कर सकते हैं nationality change करना है वो change कर सकते हैं 17 September 24 सुबह 10 बजे तक और इसके साथ में change करने के लिए कुछ supporting documents की जरुवत होगी और ये आपको affidate देना होगा इस affidate में documents भी लिखे हुए हैं कौन आपको sponsor कर रहा है उसकी sponsor की id वगरा और affidate वगरा ये सारे यहां attach करके आपको mail करना है और mail का जो mail id है वो nri.adgme mcc1.gmail.com है इस पर आप 17 September 24 सुबह 10 बजे तक आप इस पर mail कर सकते हैं तब category change हो जाएगा आपकी category change के लिए consider किया जाएगा और उसकी list फिर डाल दी जाएगी तो ये तो clear सा ही हो गया कि ये जो notice अभी viral हो रहा है ये real ही notice है इसमें अभी mcc की तरब से ऐसा कुछ भी नहीं दिया गया है कि ये notice fact है क्योंकि इस परकार से अगर fact notice viral होते हैं तो mcc द्वारा clarify कर दिया जाता है कि ये notice fact है लेकिन ऐसा नहीं किया गया है अलांकि mcc की website पर ऐसा कोई schedule अभी जारी नहीं किया गया है लेकिन हम आसा कर रहे हैं कि ये जल्द ही एक दो दिन के अंदर जारी हो जाएगा तो जैसे ही ये जारी होगा हम आपको inform कर देंगे अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आपको आपकी rank पर कौन सा college मिलेगा कहां पर आपको college मिल सकता है कौन सी best branch मिल सकती है कितनी rank पर मिल सकती है और क्या marks पर मिल सकती है कौन सी category में तो ये जानने के लिए हमने आपके लिए book तयार की है और इस book की मदद से आप अपने counseling आसानी से करवा सकते हैं इसमें पहले मैं UG की book लिखते आ रहा था लेकिन इस साल से PG की book भी publish की है ये आपके लिए काफी फाइदे मन रहेंगी अगर आप PG में admission देख रहे हैं तो इस link आ चुका है तो इसके लिए मैं आपको पूरा procedure समझा देता हूँ कि कैसे आपने check करना है और क्या-क्या facility इस book में available है मैं सोचता हूँ ये book आपके लिए काफी helpful रहेगी इसमें तो ये जो counseling guidance है इसमें All India quota के बारे में समझा रखा है All India quota के बारे में इसमें सब कुछ समझा रखा है पूल India quota के साथ Central University जैसे दिली University है AMU है BHU है और इसमें psychiatry राच्ची है तो ये इन सब के बारे में समझा रखा है साथी साथ DNB के बारे में भी बहुत अच्छी तरह से इसमें समझाया है इसमें MD, MS, Diploma Courses, DNB Diploma इन सब के बारे में अच्छी तरह से समझाया है अ तो मैं आपको यहां पर briefly बता देता हूँ आपको कैसे कैसे इससे फाइदा हो सकता है इसमें एक तो सबसे पहले counseling के बारे में समझाया गया है कि आपको counseling कैसे करवानी है कौन-कौन से counseling होती है किस परकार से counseling करवानी है इसमें previous year की marks versus rank दे रखी है कि कितनी marks पर कितनी rank थी तो यह previous year का इसमें data दे रखा है इसमें list दे रखी जो mcc द्वारा कौन-कौन से mdms और diploma course में admission करवाया जाता है इसके बारे में आपको जानकारी बहुत ही जरूरी है क्योंकि कौन-कौन से course हैं कौन-कौन सी branch हैं जिनमें आपको admission मिल सकता है और mcc द्वारा इसकी कौन- कोर्स के लिए है list इसमें कि यह कोर्स dnb कोर्स हैं जो mcc द्वारा offer किये जाते हैं इसमें इसके बाद में ओल इंडिया कोटा की seat matrix दी गई है ms, md, diploma और यह dnb के लिए भी seat matrix दी गई है यह state wise bond detail दी गई है अब इसमें last cutoff दी गई है category wise इससे आप यह idea लगा सकते हैं कि आपको कौण से state में last में कौण सा college मिल सकता है किस category में यह एक list आपके लिए beneficial है यहाँ पर इसके बाद हर एक branch की category wise, college wise, round wise cutoff दे रखी है यहाँ पर round wise cutoff दे रखी है जिससे आप idea लगा सकते हैं कि आपको इस category में इस round में यहाँ पर admission मिल सकता है अब आप देख कैसे सकते हैं यह क्या क्या देख सकते हैं यह मैं आपको बताऊँ अब देखो यहाँ seat matrix दे रखी है all India quota के लिए seat matrix है यहाँ पर MD, MS, diploma courses के लिए इसके बाद में इस परकार से state wise bond detail दे रखी है कौण से state में bond है, कौण से में नहीं है MD, MS के लिए यह सारी detail दे रखी है अब इसमें stipend दे रखा है, annual fees कितनी है तो यह भी सारा इसमें सब कुछ समझाया गया है अब इसमें stipend annual fees, central university के लिए दी गई है, dnb quota के लिए दी गई है यानि कि हर एक branch के लिए इसमें सब कुछ समझाया गया है इसमें अब सभी branch के लिए इसमें cut off दी गई है, सभी category के लिए और सभी round में देखो यह cut off इस परकार से दी गई है, मैं आपको यहां पर यह समझा देता हूँ जैसे कि मालनो वर्दमान महावीर है, category यहां open है, इससे नीचे OPC EWS सभी category की open category की MD radio diagnosis में, वर्दमान में, first round में All India ring 13 गई थी पिछली साल का यह है, second में कोई college alert नहीं, third में क्योंकि आगे seat vacant ही नहीं होके आई है इन colleges में, तो आप यह भी idea लगा सकते हैं कि इन में जो first में college मिल जाती है, top की, वो college मिल जाती है, बात में college नहीं मिलती है तो इस प्रकार से आप एक आइडिया लगा सकते हैं, आपकी rank क्या है, उस rank पर जैसे की मान लो आपकी rank 32 है, तो इस rank पर ये-ए college मिल सकते हैं, इससे नीचे ये college मिले वह हैं, तो वो तो आपको मिल ही जाएंगे, इससे उपर भी ये college हैं, और आपका ये college आ रहा है इसमें, 1st round में ये college मिला था, 2nd में इतना difference रहा था, 1st में 132, 2nd में 185, 3rd और 4th stream में मिला नहीं था, क्योंकि ये top college हैं, तो आगे C team में रहती नहीं है, तो इस परकार से आप एक idea लगा सकते हैं, पूरा सभी वरंचू का idea लगा सकते हैं, ये तो मैंने आपको एक MD radio की बताई है, diagnosis की, इस परकार से OBC category में भी इसी परकार से Sam दे रखा है, तो इस OBC category में भी देख सकते हैं, और इसके बाद में दूसरा जैसे radio diagnosis में diploma हैं, तो diploma में open category की कौन सी college में क्या cut off रही थी, ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है, तो इससे आप एक idea लगा सकते हैं, कि आपको कौन सी branch मिल सकती है, कौन से state में मिल सकती है, कौन सी college मिल सकती है, वो पिछले साल first round में कितनी rank पर मिली थी, जो पिछली साल मिली थी, वही इस बार भी मिलने की, क्योंकि rank में फरक नहीं पड़ता है, रेंक के थोड़ा भोथ ही fluctuate होता है, इसमें ज्यादा फरक नहीं पड़ता है, अब जैसे कि मालो मैंने यहाँ diploma radio diagnosis का open category का बताया है, यहाँ पर open category की ये cut off DNB quota के हैं, तो इस परकार से आप इसमें देख सकते हैं, एक पूरा calculation निकाल सकते हैं, एक white page पर लिख सकते हैं, आपकी मेरे को इन इन branch में ये college मिल सकती है, ये book आपके लिए काफी beneficiary साब मिल होगी इसमें, अब इसमें pediatrics में देखते हैं, हम OBC category में इसी परकार से इसमें भी सा समझाया गया है, first round, second round, third round, तो ये मैं आपको एक example दे रहा हूँ, बाकी इस book में बहुत कुछ है आपको, DNB quota में देखना है, आपको ओर्थों में देखना है, open category में कौन सी rank पर कौन सा college मिला हुआ है, ये book मैंने बड़ी महनत से बनाई है दोस्तों, और A की जगे आपको स सारे round A की जगे मिल रहे हैं, category A की category में कौन से college में क्या cutoff रही है, जैसे की diploma है, TB and chest इसमें है, family medicine में है, तो ये सारी की सारी cutoff दी गई है, जिससे आप एक idea लगा सकते हैं, जैसे MCS neurosurgery six years course है, और direct six years neurosurgery का इसमें open category में ही seat होती, तो ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गय है, तो cutoff से आप एक idea लगा सकते हैं, कि आपको कौन सी college मिल सकती है, कौन सी category में, कौन से state में, कौन सी branch मिल सकती है, जिसकी fees क्या होगी, ये सारा सब कुछ समझा दिया है, जिससे आप पूरा एक idea लगा सकते हैं इस book से, अब counseling process भी दिया गया है इसमें, first round की condition क्या है, कित में आपको join करने पड़ेगी, नहीं तो security money का नुकसान है, तो इस परकार, इसमें सारा first round में क्या condition है, ये point wise मैंने सब कुस समझा रखा है, जो आपको कहीं नहीं मिलेगा इस book के अलावा, जो मैं UG की book लिखता था, वो student के काफी helpful रहती थी, इसी विचार काफी student का मेरे प helpful रहेगी, और उन्होंने मेरे को comments लिख के काफी बार बुलाए कि जिस परकार से आप UG की book लिख रहे हैं, इस परकार से PG की book भी publish कीजिए, ताकि हमारे को फाइदा हो सके, अब इसको download करने के लिए, आप इस वीडियो के description box से download कर सकते हैं, जैसे ही more उपर click करेंगे, आप आपको इन books का link मिल जाएगा यहां पर, जैसे ही यहां मैंने उपर उपर PG की book का link दे रखा है, यह जो मैंने आपको सब को समझाया है, वो PG की book में मिल जाएगा, और यह नीचे UG की book का link दिया गया है, इसको आप हमारी website www.sopra.education.in से भी download कर सकते हैं, जैसे ही आप इस link पर click करेंगे, तो आप download page पर पहुंच जाएंगे, तो वहां से आप इसको download कर सकते हैं, तो यह जानगारी थी इस book के बारे में, ताकि आप PG की counseling अच्छी तरह केश से करवा सकते हैं, आपको हर चीज का knowledge हो सके, पॉंट सी college आपको कितने marks पर, कहां पर मिल सकती है, कितनी rank पर मिल सकती है, यह सारा सारा आपको idea हो जाएगा इसमें, तो बाकी updates के साथ में आप से फिर से मुलाकात होगी, जैसे ही counseling स्टार्ट हो जाएगी, मैं आपको inform कर दूँगा, तो मिलेंगे नई update के साथ, नए वीडियो में आप से फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं आप से लेता हूँ, वीड़ा, जैहिन!